जी तो dear students, next question, next next MCQ है जी, she dashed blindly. तो डैश का मतलब क्या है? तो डैश का मतलब है रश्ड, ठीक है जी, डी जवाब दुरुस्त है। दूसरा एमसीक्यू है जी, दी अप्लॉज ब्रोक आउट, ठीक है, ब्रोक आउट का मतलब है स्टार्टेड, शुरू हो गई, ये ऑप्शन दुरुस्त है। तीसरा एमसीक्यू है जी, they all were very nervous, nervous का मतलब क्या है जी? वरीड, परेशान होना, बी ऑप्शन दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी चौथा MCQ, the they all stood and gazed, gazed underline word है तो गेज का मतलब क्या है? स्टेयर्ड। नेक्स्ट है जी पांचवा MCQ, they had been noticing me, तो नोटिस का मतलब क्या होता है? वॉच करना, ठीक है जी, बी ऑप्शन दुरुस्त है। आठवें जी, her hair is disheveled, disheveled का मतलब क्या है जी? बिखरे हुए होना, डिसऑर्डर्ड, गैर मुनज़्ज़म होना, ठीक है जी। सातवें जी, you are a spy और हॉस्टाइल एलियन, ठीक है, तो स्पाई अंडरलाइन वर्ड है तो स्पाई का मतलब क्या होता है? जासूस, तो कौन सा वर्ड है? डिटेक्टिव, जिसका मतलब होता है जासूस। आठवां एमसीक्यू है जी, very few people are well off, well off underline word है, वेल ऑफ का मतलब होता है अमीर, तो नीचे है रिच जिसका मतलब है अमीर। नौवां एमसीक्यू है जी, who learn to walk beneath a weight, beneath underline word है तो बीनीथ का मतलब होता है अंडर के नीचे, ठीक है जी। दसवां एमसीक्यू है जी, the flowers flavours all smash, smash का मतलब होता है क्रश्ड, ठीक है, तोड़ मरोड़ के टुकड़े टुकड़े कर देना, ठीक है जी, सी ऑप्शन दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी ग्यारहवां, the rabbits were ripe in, तो क्या थे? अक्टूबर में वो क्या होते हैं? जवान होते हैं। बारहवां जी, royal smiles were directed towards, royal smiles were directed towards gorgeous, gorgeous की तरफ, ठीक है जी। तेरहवां जी, no one could count Della's, कोई भी नहीं गिन सकता था डेलास लव, डेला का मोहब्बत शुमार नहीं की जा सकती थी। चौदहवां जी, the bus was late due to, तो बस क्यों लेट हुई थी? स्टॉर्म, तूफान की वजह से, ये जवाब दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी पंद्रहवां, जॉन लैक्ड, जॉन की में कमी किस चीज़ की थी? गेट अप एंड गो, ठीक है जी, बी ऑप्शन दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी डियर स्टूडेंट, इस पोर्शन में हम करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगाते हैं। सोलहवें जी, ही is to, एक बात याद रखें, जब भी जुमले में टू आ जाए इसके बाद फेल की पहली फॉर्म आती है तो क्या आएगी? बी वर्क आएगी, ये क्लियर उसूल है। उसके बाद सतारहवें एमसीक्यू है जी, they dash a letter yesterday, जब भी जुमले में येस्टरडे आ जाएगा आपने चुप करके फेल की दूसरी फॉर्म लगा दें, दूसरी फॉर्म कौन सी है? ऑप्शन राइट रोट रिटन, ठीक है जी। अठारहवें MCQ, we shall be by them, helping verb के बाद बी आ जाए और जुमले में बाई के बाद सॉरी बाई आ जाए तो ये पैसिव वॉइस का जुमला होता है, लिहाजा शैल बी will be, ठीक है, इज़ एम आर के बाद फेल की आपने थर्ड फॉर्म लगानी है चुप करके, ठीक है, गाइडेड, सी ऑप्शन दुरुस्त आएगा। नौवें जी, ये थर्ड कंडीशनल जुमला है, इफ़ जुमले में आ जाए तो जुमला क्या बन जाता है? कंडीशनल बन जाता है। अब जुमले के एक हिस्से में देखें वुड have के बाद थर्ड फॉर्म आई है तो जुमले के एक हिस्से में हैड के बाद तीसरी फॉर्म आ जाएगी, तो देखें हैड के बाद तीसरी वाला ऑप्शन है हमारे पास, हाँ हैड तो पहले ही आया हुआ है, तो बस तीसरी फॉर्म आपने चुप करके लगानी है, तो ये ऑप्शन दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी डू नॉट लेट हिम, ठीक है, तो ये याद रखें जब भी डू नॉट यानी इम्पेरेटिव जुमला आ गया है तो लेट जुमले में आ जाए तो उसमें क्या आएगा, फ़ेल की पहली फॉर्म आएगी।